Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Priya Dogra and I am back again with another video. आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए मैं लेकर आई हूँ Government of India की तरफ से एक अपॉर्चुनिटी और इस अपॉर्चुनिटी के अंदर आपको मिलेगा Cyber Security की Certification. किस तरह की Certification है और कैसे आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, सारी डिटेल्स आपको वीडियो के अंदर प्रोवाइड करने वाली हूँ। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलते हैं मेन प्लेटफॉर्म की तरफ। उससे पहले आपको लेकर जाना चाहूँगी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के अंदर, जिसका नाम है priya dogra डॉट कॉम। इसके अंदर हर तरह का कंटेंट आपके लिए अवेलेबल है, चाहे वो आप Certification से रिलेटेड ढूंढ रहे हैं, कोर्सेज से रिलेटेड ढूंढ रहे हैं, कोई भी तरह का अगर आप स्कॉलरशिप या Internship या जॉब कुछ भी ऐसी अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं, सो मेक श्योर कि आप इस वेबसाइट पे ज़रूर से विजिट करें, because यहाँ पे कोई भी लेटेस्ट अपडेट अगर किसी भी प्लेटफॉर्म की तरफ से आती है तो सबसे पहले यहाँ पे पोस्ट की जाती है। सो मेक श्योर कि यहाँ पे आप ज़रूर से विजिट करें। बाकी जो आज का हमारा जो मेन टॉपिक है उसके बारे में भी यहाँ पे पोस्ट डल चुकी है और साथ के साथ यहाँ पे मैंने लिंक भी दे दिया है, जिससे अगर आप क्लिक करेंगे तो आप पहुँच जाएंगे मेन ऑफिशियल प्लेटफॉर्म के अंदर, जो कि है my gov मेरी सरकार का। इस प्लेटफॉर्म से भी आप फेमिलियर होंगे because पहले भी हम काफ़ी बार बात कर चुके हैं। इनकी तरफ से गवर्नमेंट जो भी नए नए इनिशिएटिव या स्कीम्स लॉन्च करती है उसकी अवेयरनेस लोगों तक पहुंचाने के लिए ये क्या करते हैं, Quiz की फॉर्म में उसे लॉन्च कर देते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे क्विजेज अभी फ़िलहाल के लिए लॉन्च किए गए हैं, बट हम उन क्विजेज़ की बात करते हैं जहाँ पे अच्छे cash prizes या एक्साइटिंग ऑफर्स गवर्नमेंट की तरफ से ऑफर किए जाते हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं Cyber Security का अवेयरनेस वीक चल रहा है और यहाँ पे इनकी तरफ से एक Quiz जो है वो लॉन्च कर दिया गया है, जो कि लॉन्च किया गया है my gov मेरी सरकार की तरफ से, Ministry of Electronics and Information Technology की तरफ से, DSCI की तरफ से, जो कि नासकॉम का एक इनिशिएटिव है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी पूरी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगी। हर अक्टूबर Cyber Security अवेयरनेस मंथ होता है और इसे सेलिब्रेट किया जाता है ग्लोबली, ताकि इम्पोर्टेंस पता चल सके Cyber Security की। और अगर इसकी अवेयरनेस ज़्यादा से ज़्यादा स्प्रेड करनी है तो ये Quiz की फॉर्म में यहाँ पे Government of India की तरफ से लॉन्च कर दिया गया है। और Quiz यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है बेसिकली ताकि आपको पता चल सके कि Cyber Security का क्या रोल है, ऑनलाइन सर्विसेज में किस तरह से ये यूज़ होता है, कैसे आप ऑनलाइन अपनी सेफ्टी को मेंटेन कर सकते हैं और Cyber Security की बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या हैं। तो यहाँ पे पूरी डिटेल्स Quiz के अंदर दी गई है। बाकी अगर प्राइजेस की बात की जाए तो यहाँ पे फाइव विनर्स बताए गए हैं जो कि सिलेक्ट किए जाएंगे और उन्हें मिलने वाला है फोर थाउजेंड रुपीज़ का cash prize और साथ साथ में विनर का ई सर्टिफिकेट। सो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी डिटेल्स दी गई है गवर्नमेंट की तरफ से और जितने भी पार्टिसिपेंट्स यहाँ पे अप्लाई करेंगे उनको एक पार्टिसिपेशन Certificate तो मिलेगा ही मिलेगा। बट इसके अलावा अगर आपको अच्छा खासा रिवॉर्ड लेना है तो वो है फोर थाउजेंड रुपीज़ का cash prize और साथ साथ में एक विनर का ई सर्टिफिकेट। तो ये पूरी डिटेल्स आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए पहले आप अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। अकाउंट क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। अकाउंट जैसे ही आप क्रिएट कर लेंगे, लॉगिन साइन अप का प्रोसेस होने के बाद यहाँ पे स्टार्ट क्विज का ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे क्विज स्टार्ट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं एक एक करके मैंने आपको यहाँ पे दिखा दिया है कि किस तरह से आपने 10 क्वेश्चंस हैं, 10 क्वेश्चंस 300 सेकेंड्स के अंदर कंप्लीट करने हैं। वो कैसे करने हैं सारी डिटेल्स मैंने आपको बता दी हैं। बस वैसे ही एक एक करके आपने भी क्विज के आंसर्स देने हैं। लास्ट में सबमिट के बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे और आप पहुंच जाएंगे इनके माई अकाउंट सेक्शन में और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका क्विज कंप्लीट हो चुका है और Certification भी डाउनलोड के लिए रेडी है। सबसे अच्छी बात है कि विद इन सेकेंड्स आपको यहाँ पे Certification मिल जाती है। सो Certification हम देखते हैं किस तरह की Certification है हमारे पास। बस ये डाउनलोड होगी और डाउनलोड के बाद ये कुछ इस तरह की दिखती है। So Indian cyber crime coordination centre की तरफ से, ministry of electronics and information technology की तरफ से, DSCI की तरफ से और my gov मेरी सरकार की तरफ से कोलैबोरेशन में आपको ये Certification प्रोवाइड किया जाता है। बहुत ही अच्छा सर्टिफिकेट है। आप इसे शेयर भी कर सकते हैं अपने सोशल मीडिया हैंडल्स में ताकि बाकी लोगों को भी पता चले कि आपने इसमें पार्ट लिया था। सो मेक श्योर कि आप लिंक्डइन पे ज़रूर से शेयर करें। बाकी अगर कोई भी डाउट रह जाता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। हम मिलेंगे अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, have a good day.